दोस्तों गलती से आपने फोन के गलरी से कोई ऐसी फोटो डिलीट करती है जिस फोटो के डिलीट होने का आपको काफी ज्यादा अपसोसरवा है जिसके लिए आप Google Play Store पे जाएंगे आप File Recovery, Photo Recovery लिखकर सर्च करेंगे तो आपको यह application मिल जाएगे, वैसे इस application का link मैंने वीडियो की description में भी दे दिया है, तो आप direct वहाँ से इस application को अपने phone में download and install कर सकते हैं, चलिए सबसे पहले यहाँ पे हम अपने phone के गले इस कुछ photos क कर लेते हैं, चेक करने के लिए की क्या यह application वागई में work करती है या नहीं, तो हम यहाँ पे कुछ एप्लिकेशन, कूछ photos को यहाँ पे इस तरी की से दोस्तो हम यहाँ पर select कर लेते हैं और select करने के बाद यहाँ पे हम delete पे click करके in photos को हम यहाँ पे delete कर देते हैं अब दोस्तों चलिए हम check करते हैं कि यह application 100% काम करती है या नहीं तो application हमने download and install कर लिया है simply आप application पे click करेंगे दोस्तों यह application बिल्कुल free application है तो आपको इस application में थोरे ads वगेरा देखने को मिल जाएंगे तो जो भी ads आएंगे उन्हें आप cut कर दिएगा तो चलिए यहाँ पे add आ चुकी तो हम यहाँ पे add को cut कर देते हैं add को cut कर देने के बाद इस तरी के सापके सामने option आईगी तो आप यहाँ से simply आप उपर right वाले निसान पे click करेंगे click करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं इस application की मदश से आप delete photos को recover कर सकते हैं video को recover कर सकते हैं audio file को recover कर सकते हैं folders को recover कर सकते हैं depend करता है आपको क्या recover करना है चलिए हम delete photo को recover करना चाहते हैं करेंगे तो चले हम टैप करते हैं और अब यह जो application मेरे phone को पुरी तरीके से scan कर रही है जितने भी photos मैंने जब से इस mobile को मैंने new purchase किया है तब से जितने भी photos मैंने अपने phone से delete किये उन सभी अब यहां पर इसकेन कर रहा है आपको फिलाल 1113 फोटो को यहां पर scan किया गया है इसी तरीकी से कुछ photos यहां पर scan हो रही है तो आपको कुछ second का यहां पर पूरा scan नहीं हो जाता है और जैसे ही पूरी की पूरी application scan कर लेगी आपकी mobile के data को तो जितने भी photos आपने डिल्ट के ह तो सभी आपके सामने आ जाएंगे तो दोस्तों जैसा कि देख सकते हमारे पास अब तक हमने जितने भी photos अपने phone की गलेरी से यहां पर डिलीट किया है वो सभी यहां पर हमको देखने को मिल जा रही है जहां पर आप देख सकते दोस्तों अभी-अभी मैंने इन photos को यहां अब देख सकते हुआ है यहां पर ओपन करता हूं अध आगई एड को कट कर देते हैं तो आप देख सकते हैं इन photos को अभी मैंने डिलीट किया था था यहां पर सभी photos यहां पर हमें देखने को मिल जा रही है बहुत अच्छी तरीकी से application work करें आप यहां पर देख सकते हैं इन ही photos को मैंने delete किया थे हैं कुछ अधार कार्ट, pen card के photos हैं उन्हें मैंने delete कि थे अब recover कैसे करना है चलिए मैं आपको बताता हूँ recover करने के लिए जिन भी photos को आप recover करना चाहते हैं सिंपली आप उस तंच से सेलेक्ट कर लिए उन फोटो को जिन फोटो को भी आप यहा पर रिकवर करना चाहते ह контр Key सेलेक्ट कर लिजिये औहुद्ट तो आप यहाँ पे रिकवर होना स्टार्ट हो चुकी है। अघियो выпуск इस पार रोलAKE हो चुकी है चली किस दो वह हमारे phone के gallery में recover हो चुके चलिए अब हम यहाँ पर आपने phone के gallery में जाकर check करते हो आपको कहाँ पर देखने को मिलीगी मैं बताता हूँ gallery open कीजिएगा open करने के बाद यहाँ पर album पर आईएगा album पर आने के बाद other album पर click करिएगा और एक नया folder बन जागा दोस्तो फोटो के नाम से आप यहाँ पर देख से एक नया फोटो पहले हमने camera वाले फोटो के अंदर से डिलीट किया लेकिन recover होने के बाद एक नया folder बन गया जिसका नाम ह फोटो हम यहाँ पर click करते तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जिन जिन फोटो को हमने recover किया हो वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जा रहा है तो कुछ इस प्रकार से आप इस application की मदद से इस्तेमाल करके आप अपने phone से डिलीट हो चुके photos, videos, audio file, folder वगेरा को आप recover कर सकत तो 100% genuine application है दोस्तों मुझे तो यह application काफी ज्यादा पसंद आई I hope आप सभी को भी application पसंद आईगी फिर दी अगर आपके मन में किसी तरह का कोई भी सवाल है तो आप वीडियो की नीचे comment section और comment करके आप हमसे पूझ भी सकते हैं इस वीडियो में बस इतना ही जल्दी मिले अगर ने वीडियो में कुछ नए टोपरे के साथ तब तक के लिए धन्यवाद जय हिंद